चंबा विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो इस बार चंबा विधानसभा क्षेत्र काफी चर्चा का विषय रहा है। उसका एक सबसे बड़ा कारण यहां पर बीजेपी ने जब अंतिम समय पर टिकट बदल दिया। पहले ये जान लेते हैं कि इस बार मैदान में है कौन कौन है। इस बार बीजेपी की तरफ से नीलम नैयर, कांग्रेस की तरफ से नीरज नैयर और आम आदमी पार्टी की तरफ से शशिकांत है। बात यही नहीं रुकती, इस बार बीजेपी की अपनी बागी इंदिरा कपूर इंडिपेंडेंट तौर पर वहां पर चुनाव लड़ रही हैं। अब समझना यह होगा कि आखिर चंबा में हुआ क्या। चंबा में पिछली बार पवन नैयर चुनाव जीते थे, हालांकि जो मार्जिन था वो एक हजार आठ सौ उन्यासी वोट का था, लेकिन इस बार बीजेपी ने उनको टिकट न देकर इंदिरा कपूर को वहां से पहले अपना प्रत्याशी बनाया था। नामांकन भी हो गया, लेकिन उसके तुरंत बाद खबर आई कि इंदिरा कपूर को नामांकन वापस लेने के लिए कहा गया है। वजह बताई गई, उनके खिलाफ एक आपराधिक मामला लंबित था। उसके बाद आनन फानन में पवन नायर की पत्नी नीलम नायर को बीजेपी ने अपना प्रत्याशी बनाया, लेकिन इस पर इंदिरा कपूर खासी नाराज हो गईं और उन्होंने निर्दलीय तौर पर पर्चा भर दिया। 2012 के चुनाव को देखें तो यहां पर कांग्रेस प्रत्याशी विजयी रहे थे, हालांकि वहां भी मार्जिन बहुत कम था और 2017 में भी मार्जिन कम था। इस बार कुल वोटर इक्यासी हजार पाँच सौ चौरानवे हैं, लेकिन यहां पर बीजेपी की मुश्किलें बड़ी नजर आ रही हैं और सीधे तौर पर कहा जाए तो मुकाबला तिकोना नहीं चौकोना हो सकता है। चौकोना होगा अगर आम आदमी पार्टी के शशिकांत अच्छा खासा वोट ले पाते हैं। अब वो किसके वोट में सेंध लगाएंगे ये तो बाद में पता चलेगा, लेकिन कांग्रेस ये मान के चल रही है कि इंदिरा कपूर बीजेपी के वोट में अच्छा खासा सेंध लगा सकती हैं, तो क्या इंदिरा कपूर अपने दम पर जीत भी सकती हैं? सवाल ये भी बड़ा है। ऐसे में ये कहना गलत नहीं है कि यहाँ पर बीजेपी को नुकसान तो दिखता है, लेकिन नुकसान इतना बड़ा होगा कि बीजेपी हार जाएगी, ये देखना दिलचस्प रहेगा। कहा जा सकता है कि इस सीट पर कांटे का मुकाबला है, यानी कि तिकोना मुकाबला तो हाल ही घड़ी में दिख ही रहा है और इस तिकोने मुकाबले में इस बार थोड़ा सा कांग्रेस को अगर एज दे दिया जाए तो कोई गलत नहीं होगा। लेकिन इस बीच इंदिरा कपूर किसका खेल बिगाड़ती हैं, या फिर सीट निकाल लेती हैं, या फिर बीजेपी अपना जादू कायम रख पाती है, ये देखना बहुत दिलचस्प रहेगा। इस बार चंबा विधानसभा क्षेत्र हॉट सीटों में से एक बना हुआ है। लोगों की नजर लगातार इस सीट पर बनी हुई है। अब देखना दिलचस्प है कि आने वाले समय में यानी कि 8 दिसंबर को जब ईवीएम खुलेंगे तो ऊंट किस करवट बैठेगा। ईवीएम दर ईवीएम खुलेगी और तब पता चलेगा कि भाग्य ने किसका साथ दिया है, नीलम नैयर का, नीरज नैयर का, शशिकांत का, या फिर बीजेपी से बागी होकर लड़ने वाली इंदिरा कपूर का।